ये दुनिया पैसों की भाषा सुनती है। इसलिए यहाँ पर पैसा फेक, तमाशा देख जैसे रूल्स लगमोता है। अब भले ही इनसान को जीने के लिए रूटी, कपड़ा और मकान जरूरी हो। लेकिन जब भाई जेब में पैसा हो तो सिर्फ रूटी, कपड़ा और मकान से ही क्यों संतुष्टी की जाए। उसके अलावा भी दुनिया में बहुत सी चीजें हैं जिससे खरीदा जा सकता है। अब आप खाने में ही ले लीजीए। आप भले ही दो रूटी से संतुष्ट हो जाते हैं लेकिन अमीरों के साथ ऐसा कुछ भी नहीं है। और उन्हें खाना तब तक अच्छा नहीं लगता जब तक उसे खरीदने में उनकी जेब भीली नहीं हो जाए। और इसलिए आज हम आपको कुछ ऐसे ही फूड आइटम्स के बारें बताने वाले हैं जिने सिर्फ और सिर्फ अमीरी खरीद सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को तो आपको पूरा देखना ही पड़ेगा क्योंकि इनसान को पता होना चाहिए कि इस दुनिया में ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जिने खाने के लिए उसकी साल भर की इंकम भी कम हैं। तो चलिए शुरू गड़ते हैं। दोस्तों ऐसे ही मज़दार वीडियो के लिए इस लाल कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा कर साथ वाली घंटी पर क्लिक करके आल का ओप्षिन जरूर सेलेक्ट कर लेना। कॉफिन बेक किंग ओश्टर्स अब बात अगर ओश्टर्स के आती है तो ये बात हम बखू भी जानते हैं कि इसे भारी मातरा में लोग खाना पसंद करते हैं। इसलिए सी फूड के टेस्ट के साथ साथ इसे खाने वाले की रईसी भी साफ जलगती है। अरे भाई जिस सी एनिमल से मोती निकलता है अगर उसी को लोग खाएंगे तो जाहिर सी बात है कि उनकी वावाई तो होगी ही। लेकिन हम आपको बता दे कि यूँ तो ओइस्टर्स की कई सारी प्रजातिया मौजूद है। लेकिन वो कहते हैं ना कि राजा एक ही होता है और इस सी फूड की एक प्रजाती भी कुछ ऐसी है जिसका नाम कॉफिन बेक किंग ओस्टर है। और ये अस्ट्रेलिया के पैनिन सुला में मौजूद एक फार्म से आते हैं। और हाँ अब जब हम इसकी कीमत बताने वाले हैं तो जटके मत खाईएगा क्योंकि इस ओइस्टर की कीमत 75 डॉलर से ज़्यादा है। अब आप सोचेंगे इतना महेंगा क्यों मिलता है तो हम आपको बता दें बाकी ओइस्टर के मुकाबले इसमें ज़्यादा मीट होता है। और इसका टेस्ट भी काभी ज़्यादा बहतरीन होता है। इसी विज़े से लोग इसे भारी मातर में खरीद कर खाना पसंद करते हैं। लेकिन इसे वही खरीदते हैं जिनकी जेब भारी होती हैं। परना बाकी लोग तो आम ओइस्टर से काम चला लेते हैं। अलमास केवियर दोस्तो बेशक ओइस्टर बहतरीन सीफूड हैं। लेकिन असली स्वैग तो केवियर खाने में हैं। वैसे जिन लोगों को पता ना हो कि केवियर क्या होते हैं। तो हम आपको बता दे कि मचली के अंड़ों को केवियर का जाता है। जो कि बहुत ही जादा महेंगे मिलते हैं। और इन्हें खाना सबके बसकी बात नहीं होती। लेकिन इसमें भी एक बहुत हाई क्वालिटी का केवियर होता है। जिसे अलमास केवियर कहकर बुलाते हैं। पर इसका दाम वाकई में किसी को बेहोश करने के लेकाफी है। क्योंकि इसके लगभग एक किलो की डबबे की कीमत 25,000 डॉलर है। अब जाहिर सी बात है इसका डबबा पूरी तरह से 24 करेट गोल्ड से बना हुआ है। तो केवियर के साथ इसकी कीमत तो आपसे बसूली ही जाएगी। इसके साथ ही इस वाइट केवियर की अगर हम बात करें तो ये एक अलबीनो बलूगस सी फिश के अंडे से बनता है। इसी वज़े से इसका कलर भी पूरी तरह से वाइट होता है। हम आपको बता दे हैं फिश पूरी तरह से रेयर होती है और इतनी रेयर होने के बावजूद इनके अंडों को इतनी भारी मातरा में बीचा जाता है और तो और इस केवियर को बनाने के लिए 100 साल से पुरानी मचलियों का इस्तेमाल किया जाता है ताकि एक तम टेक्स्चर दे सके एक बाद तो गहनी बनती है वो ये कि बाकियों को तो हमें नहीं बता लेकिन किसी भी वेजिटेरियन इंसान को अगर पैसे दे कर भी ये खिलाय गए हो और उसका सूप बना कर पिया है हमें पता आप यहीं सोच रहे होंगे कि हम ऐसे उटपटंग सवाल क्यों पूछ रहे हैं तो दोस्तों हम आपको बता दें कि आपके लिए ये चीज उटपटंग हो सकती है लेकिन चाइना के लोग इसे बड़े चाव से पीते हैं और उसकी कीमत धाई हजार से लेकर दस हजार डॉलर प्रती किलो की दर से है और हाँ आप ये समझने की भूल बिलकुल मत करिएगा कि खासफूस और बाकी चीजों से बने गोंसले का सूप इतना महेंगा क्यों मिलता है क्योंकि हम आपको बता दें कि सिर्फ लैट नाम की चिड लगता है वो भी खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है जो कि खाने में बड़ा टेस्टी लगता है और इस सूप को पीने के लिए लोग उंचो उचे पहाडों पर चड़कर चिडिया के घोसले को तारते हैं और फिर घोसले से एक एक करके चिडिया के बच्चों के बाल न अलग है क्योंकि इंडोनीशा में मिलने वाला आयम, सिनेमी, ब्लैक चिकन बिलकुल अलग है जिसे खाते वक्त आपकी प्लेट में ग्लैक कलर के अलावा कुछ नहीं दिखाई देगा क्योंकि इस चिकन का सिर्फ उपरी कलर ही ब्लैक नहीं है बलकि अंदर से भी पूरी तरह स ब्लैक है इसी वज़े से मार्केट में इसकी वैल्यू बहुत जादा है हाला कि इसकी वैल्यू जादा होने का एक और कारून भी है वो ये किसका टेस्ट क्योंकि ये नॉर्मल चिकन से बहुत ज़्यादा बहितरीन लगता है जिसे खाने के लिए लोग अच्छे खासी रकम देने को तयार है उसी के साथ ही से खाने से कई सारे फायदे भी होता है क्योंकि ये इम्म्यूनिटी सिस्टम के साथ साथ तरह तरह के प्रूटीन और वाइटमिन से मिलकर बना हुआ है और इसी वज़े से एक बड़े चिकन की कीमत 2000 डॉलर और एक छोटे न्यूबॉंड ब देशों में तो लोग भारी मातरम ऐसा करते हैं अब जैसे कि आप जापान में मिलने वाली ताजीमा ग्यू काय के मीट को देख लीजिए ये एक जैपनीज ब्रीड है जिसके मीट का टेस्ट आपको किसी भी दूसरे मीट से 10,000 गुना जादा बहतर लगेगा और इसके फाय लेकिन इन्हें पाना इतना असान नहीं है क्योंकि इनके पीछे कई सारी कंट्रूवर्सी हो चुकी है जिस कारण जिन रेस्टोरेंट में ये मीट बेचे जाते हैं वहाँ पर स्पेशल लाइसेंस के जरूरत होती है तबी इस मीट को बेचने के इजासत मिलती है और उसी के अब आलू जैसी चीज तो बिलकुल नॉर्मल है जिसे गरीब से गरीब इनसान भी खाई लिता है क्योंकि एजीली अवेलिबल है और बहुत सस्ते दामों मिल जाते हैं लेकिन लाब बोनेटो पोटेटो के साथ ऐसा कुछ भी नहीं होता और इन्हें लाब बोनेटो के अला जानी होगी तो दोस्तों इनके इतने महेंगे होने की सबसे बड़ी वज़य यह है कि हर साल यह सिर्फ 20 तन ही हुआ जाते हैं इसके लाब यह सिर्फ एक आईलेंड के अंदर ही उगते हैं बाकी आपको यह किसी और जगह पर नहीं मिलेंगे और जब एक जगह पर यह उगत है तो जाहिर सी बात है काफी रहरें और जो भी चीज रहर होती है उसका महेंगा और निष्चत है और तो और इनकी हार्वेस्टिंग में किसी भी मीशिन की ज़रूरत नहीं होती बलकि सारा काम वरकर्स अपने हाथों से गरते हैं वहीं अगर हम इसकी कीमत की बात करें तो दोस्तों 300 डॉलर प्रती पाउंड की दर से भिखता है जिसका मतलब है एक किलो की कीमत 660 डॉलर के लगबग है जो कि आम आलू से सैंकडों गुना महेंग है अगर आपको ना पताओं कि ट्रफल क्या होता है तो हम आपको बता दे कि एक प्रकार का फूड होता है जो कि अधिकतर पेड़ों के पास पाए जाता है और यह बहुत ही रियर और महेंगा होता है जिसके सबसे बड़ी वज़य यह होती है कि यह फूड आइटम दिल के मरीजो में बहुती मुश्किल से उगता है जो जमीन के कुछ इंच नीचे दबे होता है और इसी विज़े से इन्हें ढूड़ना बहुती ज़्यादा मुश्किल हो जाता है और फिर इन्हें ढूडने के लिए highly trained कुत्तों का इस्तमाल किया जाता है जो इन्हें सूंग निकालते है और फिर उस जगह पर खुदाई करके इन्हें ढूंडा जाता है दूस्तों जाहिर सी बात है जब इन्हें ढूंडने में इतनी मेनद की जाती है तो उनकी कीमत भी उसी साब से होगी और प्लस अगर हम इनके स्वाद की बात करें तो ये पास्ता और बाकी इटैलियन डिश् के हिसाब से बिखते हैं और तो और 2009 में तो रिकॉर्ड ही ब्रेक हो गया जहां पर 720 ग्राम ट्रफल आक्शन में पूरे डेड़ लाग डॉलर में विका अब जिसने भी से खरीदा होगा वो वाकई में इनका दिवाना होगा क्यों दोस्तों सही गानम ने हमें पता आप सोच रहे होंगे कि तरबूज कैसे हमीरों के खाने में शामिल हो सकता है क्योंकि इसे तो कोई भी खरीद कर खा सकता है लेकि दोस्तों ऐसा नहीं है क्योंकि देन्सुके ब्लैक वाटर मेलन सिर्फ और सिर्फ जापान के आईलन्ड में ही पाय जाते हैं जहां हैं इसी वज़े से एक तो ही महेंगा होता है उपर से इसका स्वाद इतना अच्छा होता है जिस करण जापान में कई लोग इसे गिफ्ट के तोर पर भी खरीदते हैं और अगर हम इसकी कीमत की बात करें तो एक नॉर्मल डेन्सुके वाटर मेलन आपको 225 डॉलर प्रती य इस बेहदी अजीब कॉफी के बारे में सुनिए क्योंकि आप लोगों ने तरह तरह की कॉफी के बारे में सुना होगा पर ये दुनिया की सबसे महेंगी कॉफी है लेकिन दुनिया की सबसे महेंगी कॉफी होने के बावजूद भी बहुत से अमीर लोग इसे पीना पसंद नहीं करेंगे जिसकी सबसे बड़ी वजय इसके बनने का तरीका है जी हाँ दोस्तों ये कौफी किसी नॉर्मल कौफी बीन से नहीं बनती बलकि पहले इस कौफी को सिबिट नाम के जानवर को खिलाया जाता है और फिर जब वो जानवर इस से कौफी की पॉटी करता है उस आपसे आलविदा लेने का आपको हमारी वीडियो कैसी लेगी हमें कोमेंट करके बताईएगा और ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो लगातार देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक शेर सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद